नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम संस्थान एवं उनके संस्थापक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, ये जो टॉपिक है ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो हर एग्जाम में इस टॉपिक से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। और देखिए दोस्तों, इस टॉपिक से दो प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक तो संस्थान का नाम देगा और कहेगा कि उस संस्थान के संस्थापक कौन है, यानी कि उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई। और दो, दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि उस संस्थान की स्थापना कब की गई। तो दोस्तों इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं हम सभी को बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो देखिए दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर में लाया हूँ, यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर भी लगा सकते हैं। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि आपने कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया। तो देखिए दोस्तों, सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी ज्योतिबा फुले ने, सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और सत्यशोधक समाज की स्थापना कब की गई थी? तो 1873 में की गई थी। कब? 1873 में की गई थी। और देखिए दोस्तों, जो ज्योतिबा फुले हैं इनका पूरा नाम क्या है? तो इनका पूरा नाम है महात्मा ज्योतिराव गोविंदराव फुले, ठीक है। ये कौन थे? तो यह एक फेमस समाज सुधारक थे, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो ज्योतिबा फुले हैं इनकी पत्नी का क्या नाम है? तो देखिए दोस्तों, इनकी पत्नी का नाम है सावित्री फुले। और इनकी पत्नी का नाम मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि ये जो सावित्री फुले हैं ये भारत की प्रथम महिला शिक्षिका यानी कि first lady teacher of India हैं, ठीक है। तो इनका नाम भी आपको ज़रूर याद होना चाहिए। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बालिका विद्यालय जिसकी स्थापना अठारह सौ इक्यावन में की गई थी, इसकी स्थापना किसने की थी? तो देखिए दोस्तों, जो बालिका विद्यालय है इसकी स्थापना भी ज्योतिबा फुले ने की थी, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्मीय समाज और ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, आत्मीय समाज और ब्रह्म समाज के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए दोस्तों, आत्मीय समाज की स्थापना की गई थी 1815 में और ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी 1828 में, ठीक है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर बात हुई है राजा राम मोहन राय की, तो यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी अकबर द्वितीय ने, ठीक है। ये फैक्ट आपको याद रखना है। और दूसरा आपको फैक्ट याद रखना है कि राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत और आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है। देखिए दोस्तों, जो मैं आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन देता हूँ ये इन्फॉर्मेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इसलिए मैं आपको ये बताता हूँ, ठीक है। तो यदि आप चाहें तो जो मैं एक्स्ट्रा फैक्ट बताता हूँ इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यंग बंगाल के संस्थापक कौन हैं? तो देखिए दोस्तों, यंग बंगाल के संस्थापक हैं हेनरी डेरोजियो, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1826 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब में अहमदिया आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो देखो दोस्तों, पंजाब में अहमदिया आंदोलन जो है मिर्जा गुलाम अहमद ने स्टार्ट किया था, डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सेवक समाज यानी कि सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी का संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, भारत सेवक समाज या फिर इसको सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी कहा जाता है, इसके संस्थापक थे गोपाल कृष्ण गोखले। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1905 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका उद्देश्य क्या था? तो देखिए दोस्तों, नौजवानों को सार्वजनिक जीवन के लिए प्रशिक्षित करना इसका प्रमुख उद्देश्य था। और देखिए दोस्तों, इसकी स्थापना की थी गोपाल कृष्ण गोखले ने। तो गोपाल कृष्ण गोखले का एक उपनाम है, इनको भारत का ग्लैडस्टोन कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। और देखिए दोस्तों, एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो गोपाल कृष्ण गोखले हैं इनके गुरु का क्या नाम था? तो इनके गुरु का नाम था महादेव गोविंद रानाडे। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इंडियन सोसाइटी, इसकी स्थापना 1876 में की गई थी। तो इंडियन सोसाइटी के संस्थापक का क्या नाम था? तो इंडियन सोसाइटी के संस्थापक का नाम था आनंद मोहन बोस। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो काफ़ी सरल क्वेश्चन है। तो देखो दोस्तों, जो आर्य समाज है इसकी स्थापना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। स्थापना कब की गई थी? तो स्थापना की गई थी 1875 में, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो दयानंद सरस्वती हैं इनका एक फेमस ग्रंथ है, उसका क्या नाम है? तो सत्यार्थ प्रकाश जो है उस ग्रंथ का नाम है। और जो सत्यार्थ प्रकाश है इसकी रचना कब की थी दयानंद सरस्वती ने? तो इसकी रचना भी इन्होंने 1875 में की थी, ठीक है। और जो दयानंद सरस्वती हैं इनका एक प्रमुख नारा भी है। इनका प्रमुख नारा क्या है? वेदों की ओर लोटो, ठीक है। वेदों की ओर लोटो इनका प्रमुख नारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी? तो देखिए दोस्तों, कंफ्यूज आपको नहीं होना है, मैंने आपको रिसेंटली ही बताया है कि जो आर्य समाज है, ठीक है, मैंने आपको बताया है कि आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, तो दयानंद सरस्वती ने की थी। और कब की थी? तो 1875 में की थी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है आर्य महिला समाज, तो इसकी स्थापना की थी पंडित रमाबाई ने। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1881 में की गई थी। दोनों फैक्ट अलग अलग हैं और दोनों आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रार्थना समाज के संस्थापक का नाम बताइए। तो देखिए दोस्तों, जो प्रार्थना समाज है इसके संस्थापक का नाम है डॉक्टर आत्मारंग पांडुरंग। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रार्थना जब आप करेंगे तो आत्मा से ही करेंगे, ठीक है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1867 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू महासभा संगठन के संस्थापक कौन हैं? तो देखिए दोस्तों, हिंदू महासभा संगठन इसके संस्थापक हैं मदन मोहन मालवीय। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और 1915 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समाज सुधारक ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो देखिए दोस्तों, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय इसकी स्थापना की थी मदन मोहन मालवीय ने।
सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और एक्स्ट्रा फैक्टो को हम डिस्कस करेंगे तो देखिए दोस्तों, जो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय है इसको बी एच यू के नाम से जाना जाता है, ठीक है, शॉर्ट में इसको बी एच यू कहा जाता है। और इसकी स्थापना कब की थी मदन मोहन मालवीय ने? तो 1916 में इसकी स्थापना की थी, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो मदन मोहन मालवीय हैं आपको पता होगा कि इनको महामना के उपनाम से जाना जाता है, ठीक है, इनको महामना के उपनाम से जाना जाता है। और देखिए दोस्तों, क्वेश्चन एक और पूछा जाता है कि इनको महामना की उपाधि किसने दी थी? तो इनको महामना महामना की उपाधि जो है ये महात्मा गांधी के द्वारा दी गई थी, ठीक है। और देखिए दोस्तों, इनको 2015 में, कब इनको जो है 2015 में मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ठीक है। और इनके द्वारा एक समाचार पत्र प्रकाशित किया गया था, वो भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। उस समाचार पत्र का क्या नाम है? तो उस समाचार पत्र का नाम है हिंदुस्तान, ठीक है। ये इनके द्वारा समाचार पत्र प्रकाशित किया गया था। जो तो दोस्तों जो भी मैंने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी है ये भी आपको ज़रूर याद रखना है। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन है? तो देखिए दोस्तों, जो स्वराज पार्टी है इसकी स्थापना की थी मोतीलाल नेहरू ने और चित्तरंजन दास ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों ने। और स्वराज पार्टी की स्थापना कब की गई थी? तो 1 जनवरी 1923 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है होम रूल लीग के संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, होम रूल लीग इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1916 में की गई थी और इसके संस्थापक थे बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है खिलाफत आंदोलन के संस्थापक कौन है? तो देखिए दोस्तों, खिलाफत आंदोलन के संस्थापक हैं अली बंधु। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1919 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया गया था? तो देखिए दोस्तों, जो खान अब्दुल गफ्फार खान है इनके द्वारा अंग्रेजों के विरुद्ध में लाल कुर्ती आंदोलन प्रारंभ किया गया था। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो खान अब्दुल गफ्फार खान है, यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनका उपनाम क्या है? तो इनको सीमांत गांधी कहा जाता है, ठीक है, इनको सीमांत गांधी के उपनाम से जाना जाता है। नेक्स्ट वन की बात करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है अभिनव भारत के संस्थापक कौन है? तो देखिए दोस्तों, अभिनव भारत की स्थापना की गई थी 1904 में और इसके संस्थापक कौन है? तो इसके संस्थापक का नाम है V D Savarkar. V D Savarkar का पूरा नाम क्या है? तो विनायक दामोदर सावरकर, सावरकर इनका पूरा नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है भारत संघ के संस्थापक कौन है? देखिए दोस्तों, भारत संघ की स्थापना की गई थी 1876 में और इसके संस्थापक का क्या नाम है? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी इसके संस्थापक का नाम है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करेंगे।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन है? तो देखिए दोस्तों, गदर पार्टी की स्थापना की गई थी 1913 में और इसके संस्थापक कौन है? तो लाला हरदयाल जो हैं इसके संस्थापक हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, खुदाई खिदमतगार के संस्थापक का नाम बताइए। तो देखिए दोस्तों, खुदाई खिदमतगार इसके संस्थापक कौन है? तो अब्दुल गफ्फार खान इसके संस्थापक हैं और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1930 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फॉरवर्ड ब्लॉक के संस्थापक कौन है? तो देखिए दोस्तों, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ उनतालीस में और इसके संस्थापक कौन है? तो इसके संस्थापक हैं सुभाष चंद्र बोस। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक कौन है? तो देखिए दोस्तों, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी विलियम जोन्स ने। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में की गई थी और कहाँ पर की गई थी? तो कोलकाता में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन है? तो देखिए दोस्तों, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना जो है ये की थी मैडम एच पी ब्लॉकवेत्सी और कर्नल एच एस अल्काट ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों ने, ठीक है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1875 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, साइंटिफिक सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, साइंटिफिक सोसाइटी के संस्थापक थे, उनका नाम था सर सैयद अहमद खां। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1864 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और देखिए दोस्तों, जो सर सैयद अहमद खां हैं, यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो सर सैयद अहमद खां ने अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व भारती संगठन के संस्थापक कौन है? तो देखिए दोस्तों, विश्व भारती संगठन इसकी स्थापना की गई थी 1912 में और इसके संस्थापक का नाम है रविन्द्रनाथ टैगोर। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आजाद हिंद फौज के संस्थापक का नाम बताइए। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन का लेवल देख के आप लोग समझ पा रहे होंगे कि क्वेश्चन कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो देखिए दोस्तों, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की थी रास बिहारी बोस ने। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और स्थापना कब की गई थी? तो 1942 में इसकी स्थापना की गई थी। और देखिए दोस्तों, जो आज़ाद हिंद फौज है, यह से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसका आदर्श वाक्य क्या है? तो एकता, विश्वास और त्याग जो है ये आज़ाद हिंद फौज का आदर्श वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो मुस्लिम लीग है इसकी स्थापना की गई थी 1906 में, ठीक है। और दो लोगों ने इसकी स्थापना की थी, एक तो थे आगा खां और दूसरे थे सलीमुल्लाह खां। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वेदांत सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो देखिए दोस्तों, वेदांत सोसाइटी की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, वेदांत सोसाइटी की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। और देखिए दोस्तों, एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो वेदांत कॉलेज है इसकी स्थापना किसने की थी? तो देखिए दोस्तों, वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। दोनों फैक्ट अलग अलग हैं, आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक का नाम था देवेंद्रनाथ टैगोर। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो अठारह सौ उनतालीस में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, देवेंद्रनाथ टैगोर के पुत्र का क्या नाम है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो है इनके बेटे का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हरिजन संघ के संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, हरिजन संघ के संस्थापक थे महात्मा गांधी जी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसकी स्थापना गांधी जी ने कब की थी? तो 1932 में की थी। नेक्स्ट वन की बात करेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, स्वराज पार्टी के संस्थापक का नाम था चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और स्वराज पार्टी की स्थापना कब की गई थी? तो 1923 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, शांति निकेतन की शुरुआत किसने की थी? तो दोस्तों, शांति निकेतन की शुरुआत की थी रविन्द्रनाथ टैगोर ने। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन एसोसिएशन यानी कि भारत सभा के संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, इंडियन एसोसिएशन या फिर भारत सभा के संस्थापक थे दो लोग, एक तो थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी और दूसरे थे आनंद मोहन बोस। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों। और इसकी स्थापना कब की गई थी? तो अठारह सौ छिहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेहनुमाई मजदयासान सभा के संस्थापक कौन थे? तो देखिए दोस्तों, रेहनुमाई मजदयासान सभा जो है, सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि ये जो सभा है ये पारसी धर्म से संबंधित है। ठीक है, ये सभा पारसी धर्म से संबंधित है और इसकी स्थापना की थी दादा भाई नौरोजी ने। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिनिक्स आश्रम की स्थापना किसने की थी? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों, फिनिक्स आश्रम की स्थापना की थी महात्मा गांधी जी ने। ठीक है, और कब की थी? तो 1904 में इसकी स्थापना की थी। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि जो फिनिक्स आश्रम है इसकी स्थापना गांधी जी ने कहाँ से की थी? तो दक्षिण अफ्रीका में की थी। ठीक है, और देखिए दोस्तों, महात्मा गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में एक पत्रिका का प्रकाशन किया था। उस पत्रिका का नाम भी पूछा जाता है, क्या नाम था उस पत्रिका का? तो इंडियन ओपिनियन जो है उस पत्रिका का नाम था। ठीक है, ये भी कहाँ से प्रकाशित की गई थी? तो ये भी दक्षिण अफ्रीका से प्रकाशित की गई थी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप अपना स्कोर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपने कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं अपने प्रीवियस वीडियो से। क्वेश्चन में पूछा गया है कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे? इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। और दोस्तों यदि आप चाहें तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बारे में तीन चार फैक्ट और लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जो नए स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में दबा लें बेल आइकन, ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। दोस्तों इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिलेगी, या फिर दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।